नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel P for portfolio में। आपको पता ही होगा मार्केट में माइंड स्पेस REIT का IPO आने वाला है। एक्चुअली आ भी चुका है, आज दूसरा दिन है। यहाँ पर मैं वीडियो डिटेल्ड एनालिसिस आपके लिए लाया हूँ। क्या होता है REIT, सबसे पहले उसी को जान लेते हैं। REIT का मतलब होता है रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट। आपको पता ही होता है, जैसे म्यूचुअल फंड होता है, म्यूचुअल फंड में अलग-अलग लोग पैसा लगाते हैं और एक फंड साथ में होता है और एक प्रोफेशनल मैनेजर उसे मैनेज करता है, फंड्स को इन्वेस्ट करता है। उसी तरह से REIT भी एक रियल एस्टेट में इन्वेस्टमेंट करने वाला होता है। हम जब म्यूचुअल फंड में पैसा लगाते हैं तो प्रोफेशनल मैनेजर उसे stocks में, बॉन्ड्स में या डेब्ट फंड्स में ऐसे इन्वेस्टमेंट करता है। लेकिन REIT में जो हम पैसा लगाते हैं वो इन्वेस्टमेंट होते हैं डायरेक्टली रियल एस्टेट में, कमर्शियल पार्क्स में, ऐसी जगह पर इन्वेस्टमेंट होता है। तो ये एक इंस्ट्रूमेंट है जिससे हम इनडायरेक्टली रियल एस्टेट में इन्वेस्ट कर सकते हैं छोटे अमाउंट से, क्योंकि आपको पता ही होगा अगर हम डायरेक्टली रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो कम से कम आज की तारीख में हमें 50 लाख की 50 लाख, 40 लाख, 60 लाख का अमाउंट चाहिए, जो कि काफ़ी मुश्किल होता है रिटेल इन्वेस्टर के लिए। तो ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है हमारे लिए इन्वेस्ट करने के लिए रियल एस्टेट में इनडायरेक्टली। तो इसका डिटेल एनालिसिस लाएंगे और कैसे हमें अप्लाई करना चाहिए, अप्लाई करना चाहिए या फिर अवॉइड करना चाहिए, इन सभी चीज़ों के बारे में बात करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए। साथ ही साथ Telegram Channel को भी ज्वाइन कीजिए, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गई है। सबसे पहले कुछ डिटेल्स जान लेते हैं IPO की। तो IPO की डेट है जुलाई 27 से जुलाई 29, आज 28 हो रही है, तो आपके पास अभी भी दो दिन है इसमें अप्लाई करने के लिए। इशू का टाइप है book build issue REIT। Issue का जो साइज है वो है साढ़े चार हज़ार करोड़ का। फ्रेश इशू जिसमें से होने वाला है हज़ार करोड़ का और ऑफर फॉर सेल होने वाला है 3500 करोड़ का। फेस वैल्यू की बात करें तो यहाँ पर नहीं दिया गया है। IPO की प्राइस करें तो 274 से 275 पर इक्विटी शेयर का यहाँ पर IPO का प्राइस बैंड डिसाइड किया गया है। लेकिन आपको बता दूं कि ये शेयर्स नहीं होते, कंपनी नहीं है, एक ट्रस्ट है। तो यहाँ पर यूनिट्स अलॉट होते हैं। यहाँ पर भले ही शेयर लिखा गया है लेकिन शेयर्स नहीं होते, यह कंपनी नहीं है, ये एक ट्रस्ट है। तो यहाँ पर यूनिट्स आपको मिलने वाले हैं। एक मार्केट लॉट में 200 यूनिट्स आपको मिलने वाले हैं, तो मिनिमम ऑर्डर भी आपको 200 का करना होगा। लिस्टिंग बीएसई और एनएसई दोनों पर होने वाली है। मार्केट कैप है 23,675 करोड़ का। जैसा कि मैंने कहा ऑफर ओपन हो चुका है 27 जुलाई को और क्लोज होने वाला है 29 जुलाई यानी कि कल के दिन। और finalisation of basis of allotment August 6 को होगा। रिफंड्स का जो इनिशिएशन हो जाएगा अगस्त 7 से हो जाएगा और credit of shares to demat account होने वाला है अगस्त 7 से। और अगर बात करें लिस्टिंग के बारे में तो अगस्त 12 में हमें यहाँ पर लिस्टिंग देखने को मिलेगी। तो रिटेल इन्वेस्टर मिनिमम कितना अलॉट कर सकते हैं, कितना इन्वेस्ट कर सकते हैं, 55,000 का मिनिमम इन्वेस्टमेंट यहाँ पर हमें करना पड़ेगा। ये कोई कंपनी नहीं है जिसका हमें IPO आ रहा है जिसमें हम मिनिमम 15,000 के आसपास का इन्वेस्टमेंट कर सकते थे, लेकिन ये एक REIT है, रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट है। तो यहाँ पर रिटेल इन्वेस्टर को भी मिनिमम 55,000 का इन्वेस्टमेंट करना ही पड़ेगा।
नेट इशू में से 75% परसेंट of the net offer होने वाला है इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स के लिए और नॉन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स के लिए 25% percent of the net offer रखा गया है। IPO बाजार में क्यों लाया जा रहा है उसके रीजंस भी हम जान लेते हैं। जो रीज़न पहला है वो पार्शियल और फुल प्रीपेमेंट और schedule repayment of certain debt facilities, यानी कि कंपनी ने जो बैंक से फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से कर्जा लिया था उन्हें चुकाने के लिए IPO लाया जा रहा है। जनरल पर्पसेज के लिए भी कंपनी ये IPO ला रही है और साथ ही साथ purchase of NCRPS of MBPPL, MBPPL यानी कि Mindspace business parks private limited, लेकिन NCRPS का जो मतलब होता है वो होता है non convertible redeemable preference shares, यानी कि कंपनी ने जो पहले non convertible redeemable preference shares allot किए थे उनकी वापस खरीदारी के लिए भी IPO लाया जा रहा है। अगर बात करें यहाँ पर कंपनी के कुछ स्ट्रेंथ्स के बारे में तो डाइवर्सिफाइड और क्वालिटी टेनेंट बेस है, साथ ही साथ स्ट्रॉन्ग इंडस्ट्री फंडामेंटल्स है और एक्सपीरियंस्ड मैनेजमेंट टीम है with KRC group support. Raheja group का नाम आपने सुना ही होगा, रियल एस्टेट का बड़ा नाम है, तो इनका सपोर्ट है। स्टेबल कैश फ्लो हमें देखने को मिल रहा है। कंपनी के जो प्रमोटर्स है वो है crepe Cape trading LLP and NB construction LLP are the promoters of the company. Company के कुछ फाइनेंशियल्स के बारे में जान लेते हैं तो आप देख पाएंगे कि 31 मार्च 2017 में नेट प्रॉफिट आफ्टर टैक्स 2313 मिलियन था, जो कि थोड़ा सा कम हुआ था मार्च 18 में, लेकिन उसके बाद हमें एक्सपोनेंशियल ग्रोथ यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अब देख पाएंगे मार्च 19 की सिचुएशन और मार्च 20 की सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा सुधरती हुई नज़र आ रही है, यानी कि ग्रोइंग कंपनी है, बिजनेस मॉडल काफ़ी अच्छा दिखाई दे रहा है। एंकर इन्वेस्टर्स के बारे में भी बात कर लेते हैं। जैसा कि मैंने कहा राहेजा ग्रुप का सपोर्ट है, ब्लैकस्टोन का ये भी सपोर्ट है। यहाँ पर ब्लैकस्टोन भी एक बड़ी कंपनी है, उसका भी सपोर्ट इस IPO में दिया गया है। 4500 करोड़ पब्लिक इशू के द्वारा रेस करना चाहते हैं, जिसमें से 2643.74 करोड़ स्ट्रैटेजिक और एंकर इन्वेस्टर से ऑलरेडी रेस कर चुके हैं, जो कि एक अच्छी बात है, जो कि एक पॉजिटिव बात है IPO के लिए। माइंड स्पेस का जो Portfolio एसेट्स है वो काफ़ी वेल डाइवर्सिफाइड है across 172 tenants with no single tenant contributing more than 7.7% of the gross gross contracted rentals, जो कि एक अच्छी बात है। इसका रीजन मैं आपको समझाना चाहूंगा। सपोज एक ही कोई ऐसा टेनेंट है जो कि बहुत ज़्यादा कंट्रीब्यूट करता है रेवेन्यू में, तो वो एक बुरी बात हो सकती है, क्योंकि अगर वो एक ही टेनेंट चला जाता है तो हमें यहाँ पर बहुत बड़ा घाटा देखने को मिल सकता है। इसलिए एक भी टेनेंट ऐसा नहीं है जो कि 7.7% से ज़्यादा कंट्रीब्यूट करता हो ग्रॉस कॉन्ट्रैक्टेड रेंटल्स में, जो कि एक अच्छी बात है। Approximately 84.9% of the gross contracted rentals were derived from the leading multinational corporations and approximately 39.4% from Fortune 500 companies, यानी कि 84.9% की जो कंपनीज है रेंटल्स की जो ग्रॉस, ग्रॉस कॉन्ट्रैक्टेड रेंटल से जो रेवेन्यू आती है वो लीडिंग मल्टीनेशनल कॉर्पोरेशन से आती है और 39.4% फॉर्च्यून 500 कंपनीज, यानी कि दुनिया की जो सबसे बड़ी 500 कंपनीज है उन्हीं में से 39.4% की हमें यहाँ पर रेवेन्यू देखने को मिलती है, जो कि एक पॉजिटिव बात है।
टेनेंट बेस की बात करें तो मिक्सचर है, यहाँ पर मल्टीनेशनल और इंडियन कॉर्पोरेट्स दोनों दिखाई देंगे, including Accenture, Qualcomm, B A Continuum, JP Morgan, Amazon जैसी कंपनीज, कैपजेमिनी, फेसबुक, बार्कलेज जैसी अच्छी अच्छी कंपनीज इनकी टेनेंट्स है। साथ ही साथ it has a high quality tenant base with a 92% committee committed occupancy along with long term contracted rentals which provides long term visibility of its revenue. यानी कि जो ज़्यादातर जो कॉन्ट्रैक्ट्स हुए हैं लॉन्ग टर्म के लिए लिए हैं, तो यहाँ पर कोई शॉर्ट टर्म में कोई प्रॉब्लम आ जाएगी, कोई टेनेंट चला जाएगा, ऐसी सिचुएशन यहाँ पर हमें नहीं बनती हुई नजर आएगी, क्योंकि सारे जो कॉन्ट्रैक्ट्स हुए हैं लॉन्ग टर्म के ज़्यादा हुए हैं, तो लॉन्ग टर्म की रेवेन्यू हमें दिखाई दे रही है, विजिबल है कि लॉन्ग टर्म में रेवेन्यू कहीं भी नहीं जा रही है। अगर बात करें यहाँ पर माइंड स्पेस के क्वालिटी Portfolio के बारे में, तो उनका जो ऑफिस Portfolio है काफ़ी ज़्यादा हाई क्वालिटी है। अलग-अलग इंडिया की कंपनी, साथ ही साथ फॉरेन की कंपनीज, मल्टीनेशनल कंपनीज इनके टेनेंट्स हैं, जिनको ये एसेंशियल कॉर्पोरेट इंफ्रास्ट्रक्चर सर्व करती है। साथ ही साथ एक ही बिजनेस पार्क है ऐसा भी नहीं है। Mindspace portfolio consist of 5 integrated business parks with superior infrastructure and amenities and 5 quality independent offices aggregating to 29.5 million square feet of total leasable area. तो यहाँ पर उनके पास अच्छा खासा एरिया भी है जिसे वो रेंट पर देती है, जो कि एक अच्छी बात है। 29.5 मिलियन स्क्वायर फीट का टोटल लीजेबल एरिया है। यहाँ पर अच्छी अच्छी कंपनीज उनके टेनेंट्स है, जिसके बारे में हमने पहले भी बात कर ली है। सुपीरियर इंफ्रास्ट्रक्चर वाले यहाँ पर 5 इंटीग्रेटेड बिजनेस पार्क्स भी हमें देखने को मिल रहे हैं। माइंड स्पेस एक one of the largest grade A office portfolios हैं, जहां पर हमें यहाँ 4 की ऑफिस मार्केट्स भी देखने को मिलेंगे। इंडिया में 4 रीजन्स बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है कॉर्पोरेट्स के लिए, मुंबई रीजन, हैदराबाद, पुणे और चेन्नई। बड़ी-बड़ी कंपनीज यहाँ पर अपने ऑफिसेस लगाते हैं और यहाँ पर अच्छा खासा ऑफिस Portfolio माइंड स्पेस का है, यानी कि माइंड स्पेस यहाँ पर बड़ी-बड़ी कंपनीज को जगह रेंट पर देती है। This markets have exhibited strong market dynamics with the world leading absorption and constant forecast supplies resulting in high rent growth and low vacancy on average. तो यहाँ पर माइंड स्पेस के जो माइंड स्पेस का जो ऑफिस Portfolio है वहाँ पर की रीजन्स यानी कि जो मुंबई रीजन हो गया, हैदराबाद रीजन है, पुणे, चेन्नई, ऐसे बड़े-बड़े अच्छे-अच्छे लोकेशंस, टॉप क्वालिटी लोकेशंस में उनकी जगह है जो रेंट पर देती है। तो इसीलिए उन्हें हाई रेंट ग्रोथ भी देखने को मिलता है और जनरली लो वैकेंसी की जो प्रॉब्लम होती है वो काफ़ी कम दिखाई देती है, क्योंकि जनरली जो बड़ी कंपनीज है, मल्टीनेशनल कंपनीज है, वो अच्छे लोकेशंस पर ही अपने ऑफिस को सेटअप करती है। तो चलिए देख लेते हैं कितना सब्सक्रिप्शन हुआ है। तो आप देख पाएंगे टोटल सब्सक्रिप्शन हुआ है 0.9, एन आई आई के द्वारा 1.1 का यहाँ पर हमें सब्सक्रिप्शन दिखाई दे रहा है और क्यू आई बी के द्वारा 0.69 का सब्सक्रिप्शन। तो यहाँ पर अभी भी आर ई आई टी का सब्सक्रिप्शन पूरा नहीं हुआ है, लेकिन वीडियो को अंत तक देखिए। इसके पहले भी यानी कि माइंड स्पेस के पहले भी एक आर ई आई टी यानी कि रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट ट्रस्ट का IPO हमें देखने को मिला था, उसने कैसा परफॉर्मेंस दिया है उसके ऊपर भी एक बार नजर डाल देते हैं।
तो आप देख पाएंगे कि ये है एम्बेसी ऑफिस REIT। पहले भी ऐसा IPO आ चुका है अप्रैल 2019 में, और आप देख पाएंगे कि वो साल काफ़ी अच्छा रहा था, काफ़ी तेज़ी देखने को मिली थी। 300 के आसपास इसका IPO प्राइस आया था और उसके बाद अच्छी तेज़ी देखने को मिली थी। 500 के आसपास पहुंच भी चुका था REIT, लेकिन उसके बाद हमें गिरावट देखने को मिली है, मार्केट में क्रैश देखने को मिला है, लेकिन रिकवरी इतनी ज़्यादा अच्छी हमें दिखाई नहीं दे रही है। यह सबसे इंपॉर्टेंट बात कि हमें यहाँ पर अप्लाई करना चाहिए या नहीं, कैसा होगा इसका फ्यूचर। तो मेरा मानना है माइंड स्पेस का जो REIT है काफ़ी अच्छा बिजनेस मॉडल है, काफ़ी अच्छा ऑफिस Portfolio है, की रीजन्स पर इनके मार्केट है। यहाँ पर आपने देखा मुंबई में, चेन्नई, पुणे, हैदराबाद जैसी अच्छी अच्छी लोकेशंस पर इनके ऑफिस पोर्टफोलियोज है। तो यहाँ पर कंपनी नो डाउट काफ़ी अच्छी है और REIT का जो कॉन्सेप्ट है वो भी मुझे काफ़ी पसंद आता है, क्योंकि काफ़ी लोग ऐसे हो ऐसे होते हैं जो रियल एस्टेट में डायरेक्टली इन्वेस्टमेंट नहीं कर पाते हैं, उनके लिए एक अच्छा इंस्ट्रूमेंट है जिसके द्वारा हम रियल एस्टेट में इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। और ये REIT हमें सिर्फ कैपिटल अप्रिसिएशन नहीं देता बल्कि डिविडेंड भी देता है। जो रेंटल इनकम यहाँ पर आती है वो डिस्ट्रीब्यूट होती है और डिविडेंड भी काफ़ी अच्छा दिखाई देता है। एम्बेसी ऑफिस का भी अगर आप डिविडेंड यील्ड चेक करेंगे तो उसका भी 5% से ज़्यादा का डिविडेंड यील्ड हमें देखने को मिलेगा, जो कि काफ़ी शानदार डिविडेंड यील्ड है। प्लस कैपिटल अप्रिसिएशन तो हमें देखने को मिलता ही है। लेकिन यहाँ पर सवाल ये आता है कि कोरोना वायरस की जो सिचुएशन फिलहाल चल रही है वहाँ पर सब बातें ऐसी चल रही है कि वर्क फ्रॉम होम का चलन हो जाएगा। TCS ने भी कह, कह दिया है कि 2025 तक 75% ऑफ द एम्प्लॉयज़ हमें यहाँ पर वर्क फ्रॉम होम करते हुए नजर आएंगे। तो ऐसी सिचुएशन में क्या ये बिजनेस लंबा चलेगा या नहीं? तो मेरा मानना है माइंड स्पेस हो या कोई भी दूसरा हो, रियल एस्टेट खत्म नहीं होने वाला है, कमर्शियल पार्क्स खत्म नहीं होने वाले। आज या कल हमें ये कोरोना वायरस की सिचुएशन भी खत्म होती हुई नजर आएगी, लेकिन तब तक थोड़ा सा पेन में ज़रूर रह सकता है। लेकिन अगर लॉन्ग टर्म का अगर आप सोच रहे हैं, रियल एस्टेट आपको पसंद है, इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, तो ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी हो सकती है यहाँ पर इन्वेस्ट करने के लिए। और यहाँ पर भी उन्हीं लोगों को मैं इन्वेस्ट करने के लिए राय दूंगा जिनके पास अच्छा खासा कैपिटल हो। ये कोई स्टॉक नहीं है आप सोच रहे हैं कि बस ये कल निकल जाऊंगा, 10% के रिटर्न्स मिल जाएंगे निकल जाऊंगा, निकल जरूर सकते हैं, लेकिन मेरा मानना यही रहेगा कि रियल एस्टेट स्टॉक्स की तरह नहीं होते, वहां पर ट्रेडिंग नहीं की जाती। रियल एस्टेट में हमें लॉन्ग टर्म के लिए 10 साल 15 साल के लिए इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, ऐसी मेरी राय रहती है। पर्सनली मैं ऐसा करता हूँ, बाकी डिसीजन आपका है। तो जिनके पास कैपिटल अच्छी खासी है, जिनका Portfolio काफ़ी बड़ा है, जो कि डाइवर्सिफिकेशन करना चाहते हैं, रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं, वो करंट सिचुएशन में माइंड स्पेस को या फिर एम्बेसी ऑफिस दोनों को ही कंसिडर कर सकते हैं। ये भी काफ़ी अच्छा REIT है, तो यहाँ पर भी इन्वेस्टमेंट के बारे में सोचा जा सकता है। लेकिन जिनका Portfolio छोटा है, 1 लाख, 2 लाख या 3 लाख का ही कैपिटल है, तो उन्हें REIT को अवॉइड करना चाहिए, ऐसी मेरी राय रहेगी। बाकी डिसीजन आपका है। तो मैंने कह दिया है कि ओवरऑल अच्छा है, यहाँ पर अप्लाई किया जा सकता है, लेकिन जिनका कैपिटल छोटा है उन्हें वो अवॉइड करना चाहिए। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और मुझे मोटिवेट कीजिए। Thank you, stay happy, happy investing.